एपिसोड के स्टार्टिंग में दिखाया जाता है तेंगशिया आउल से कह रहा होता है, आउल उस लड़के को जाने दो और मैं बदले में तुम्हें यहाँ से जाने दूंगा। आउल कहता है जब सेपाई यहाँ आ जाएगा तब हम बात करेंगे। दिखाते हैं हाउडिंग तेंगशिया से कहता है ब्रदर तेंगशिया आपको भी यहाँ से चले आना चाहिए। दिखाते तेंगशिया उससे कहता है चेन जियोंग अभी शोपाई के हाथों में है, अगर मैं यहाँ से चला जाऊँगा तो मैं उसकी मोम को कैसे समझाऊंगा। दिखाते हैं हाउडिंग कहता है मैं यहाँ पर रहूँगा और किसी सोल्यूशन के बारे में सोचूंगा, लेकिन हम लोग आपको कुछ नहीं होने दे सकते। दिखाते हैं तेंगशिया कहता है हाउडिंग अगर मैं उसको प्रोटेक्ट भी नहीं कर सकता तो क्या मैं तुम लोगों का बॉस बनने के लायक हूँ? चिंता मत करो मैं कुछ लेकर जाऊँगा। दिखाते तेंगशिया कहता है मैं यहीं रहूँगा और शेफाई का इंतजार करूँगा। और फिर यहाँ से सीन होता है, हमें दिखाया जाता है फैन ने किसी को फोन लगाया हुआ रहता है और वो कह रही होती है पापा क्या आप इस मसले के बारे में कुछ करने वाले हो या नहीं। दिखाते हैं उसके पापा उसे कहते हैं हम सफाई के बारे में जानते हैं लेकिन नियम के अनुसार, लेकिन जब तक सब कुछ तय नहीं हो जाता तब तक पार्ट्रिज गैंग इन सब में इंटरफेयर नहीं करेगी। दिखाता है फिर अपने डैड से कह रही होती है वो लोग इंटरफेयर नहीं करेंगे, फिर भी के के बारे में क्या शेफाई जैसा कोई बंदा आखिर के जैसे असिस्टेंट को कैसे हायर कर सकता है, ये इम्पॉसिबल है। वाकई में ऐसा लगता है कि पैट्रिज गैंग से कोई इस बार तेंगशिया पर हमला करना चाहता है। दिखाते हैं फिर के डैड बोलते हैं मैंने नो किल ऑर्डर जारी किया है और मैंने के की लोकेशन को भी आपको सेंड कर दिया है और बाकी की चीज़ों के बारे में तुम्हें खुद ही से पता लगाना होगा। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है फिर अपने डैड से बात खत्म करने के बाद सोचना शुरू कर देती है, कुछ सोच रही होती है वो। और फिर इसके बाद दिखाया जाता है यहाँ से सेंसर्ड होता है, हमें दिखाया जाता है कि सब लोग गाड़ी में बैठ के जा रहे होते हैं और वो लोग उस जगह पे पहुँच चुके रहते हैं जहाँ पर वांग तेंशिया है। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है शोफाई और वांग तेंशिया एक दूसरे के आमने एक दूसरे के आमने सामने होते हैं। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो शोफाई है वो ब्रदर तेंशिया से कह रहा होता है इतना सीरियस होने की ज़रूरत नहीं है ब्रदर तेंशिया। और फिर तभी यहाँ पे हमें दिखाया जाता है जो जियांग डांग है वो कह रहा होता है अंकल मुझे बचाओ अंकल। दिखाते तेंशिया कह रहा होता है हाउडिंग चलो चलते हैं। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है आउल को जो कि शेफाई से कहता है शेफाई क्या ये लड़का वाकई में तुम्हारा भतीजा है। दिखाते हैं शेफाई उसे कहता है नहीं तुमने बहुत अच्छा काम करा। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो सन जियांग डोंग है वो धीमी आवाज़ से कहता है अंकल। तभी दिखाते हैं जो शेफाई है वो उसे खींच के एक लापड़ मारता है और उसे कहता है, दिखाते हैं शेफाई कह रहा होता है बास्टर्ड तुमने सिर्फ एक औरत के लिए मुझे धोखा दिया। दिखाते हैं वांग तेंशिया शेफाई से कहता है तुम अपने तुम अपने भतीजे के प्रति इतने ज़्यादा क्रूर हो शेफाई, शेफाई आखिर तुम ये सब क्यों कर रहे हो। दिखाता है तेंशिया की बात सुनकर जो शेफाई है वो तेंशिया की तरफ देखता है और कहता है क्या क्रूल, और आगे कहता है अगर मैं नहीं होता तो क्या तुम सीसीडी के अंडरवर्ल्ड को जीत लेते। वांग तेंशिया चलो अपना स्कोर सेटल करते हैं। एक जर्नल हजारों सैनिकों की हड्डियों से पैदा होता है और तुमको क्या लगता है तुम हमारे बिना इस पोजीशन पे आ सकते थे जब जहाँ पे तुम अभी खड़े हो वांग तेंशिया। और इन सब के बावजूद तुम अभी भी मेरी रोजी रोटी को नष्ट करने की कोशिश कर रहे हो। जब तुमने पहली बार मेरे साथ ऐसा किया था तो मुझे क्रूर होने के लिए दोष मत दो। दिखाते वांग तेंशिया उसे कहता है ड्रग ट्रैफिकिंग एक डेड एंड है और जब तुम तुम अगर ऐसा करते हो और ऐसा करना कंटिन्यू रखते हो तो हमारी वांग तेंशिया गैंग तुम्हें डाउन कर देगी। दिखाते सोफाई कहता है अगर हम ड्रग्स की ट्रैफिकिंग नहीं करेंगे तो हम क्या गैंगस्टर माने जाएंगे, और ये तुम ही हो जिसने मुझे ऐसा करने के लिए मजबूर किया है। तेंशिया कहता है तो चलो अब इसे एंड करते हैं शोफाई मैं तुम्हें एक रास्ता दूंगा। दिखाते हैं उसकी बात सुन के, दिखाते तेंशिया की बात सुन के जो शोफाई है वो हंसना शुरू कर देता है और कह रहा होता है क्या तुम मुझे एक रास्ता दिखाओगे, तुमको तो खुद के बारे में चिंता करनी चाहिए वांग तेंशिया। दिखाता तेंशिया चिल्लाते हुए कहता है इन सबको रोको शेफाई, इज्जत करना बंद करो। तभी यहाँ पे हमें दिखाता है हाउडिंग कह रहा होता है ब्रदर तेंशिया, और ऐसा कहते हुए क्या कहते हैं जो हाउडिंग है वो ब्रदर तेंशिया को खेल लेते हैं और बाकी के सारे बंदे। और दिखाते हैं हाउडिंग कहता है तेंशिया से, हाउडिंग कहता है थोड़ा संभल के ब्रदर तेंशिया, यहाँ पे आसपास कोई छुपा हो सकता है। तेंशिया कहता है चिंता मत करो। दिखाते शोफाई हंसते हुए कह रहा होता है तब तो लगता है कि तुम्हारे साथ और भी लोग दफन होंगे। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है कहीं दूर निशाना साधे कोई बैठा हुआ रहता है और ये के ही है जो कि कह रहा होता है देखते हुए ओ, ओ वो मेरे शॉट को ब्लॉक कर रहा है, कितना भोला है। और फिर यहाँ पे हमें दिखाया जाता है हाउडिंग और बाकी सारे बंदों ने तेंशा को घेर के रखा हुआ रहता है। दिखाते हैं ये देख के जो शोफाई है वो हाउडिंग से कहता है हाउडिंग क्या तुम भी ब्रदर वांग तेंशा के साथ मरना चाहते हो, अगर ऐसी बात है तो तब मैं तुम्हारी इच्छा को ज़रूर पूरा करूंगा। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि जो केक किलर है ना वो कहीं दूर अपनी राइफल के साथ बैठा हुआ रहता है और उसने उसी जगह पर पॉइंट करा हुआ रहता है जहाँ पर वांग तेंशा है, वो उनको ऊपर नजर रखा हुआ रहता है, अपनी राइफल से उनको शूट करने के लिए रेडी हो रहा होता है कि तभी यहाँ पे हमें दिखाते हैं कोई आता है और कैसे बोलता है रुक जाओ तुम वांग तेंशा को नहीं मार सकते। दिखाते हैं क्या बोलती है और मुझे तुम्हारी बात क्यों सुननी चाहिए। फेयर कैसे बोलती है इसलिए क्योंकि नो किल ऑर्डर जारी किया गया है। दिखाते हैं क्या बोलती है मुझे पता है। फेयर बोलती है तो तुम अपनी बंदूक को नीचे क्यों नहीं डाल रही हो। तभी दिखाते हैं क्या बोल रही होती है क्या तुम मेरे अगेंस्ट जाने की हिम्मत कर रही हो। और ऐसा कहते हुए वो अपने पास से गन निकालती है और फेयर की तरफ पॉइंट कर देती है और उससे कहती है क्या बोलती है मुझे खाली हाथ जाना पसंद नहीं, और जबकि मैंने यह काम ले लिया है तो मैंने उसके पहले से ट्रिप की तैयारी भी करके रखी हुई है, तुम समझ गई, यहाँ से चली जाओ या फिर मर जाओ। और फिर इसके बाद हमें उन लोगों को दिखाया जाता है और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो तेंशा है वो हाउडिंग से कहता है हाउडिंग अडे के लिए रेडी हो जाओ। हाउडिंग कहता है लेकिन तभी तेंशा कहता है चिंता मत करो, बस हमें अपनी सिस्टर फेयर के ऊपर भरोसा करना है। शोफाई कहता है वांग तेंशा तुम्हारे लिए तुम्हारे आदमियों के पीछे छुपना बेकार है, तुम बस दो और लोगों के साथ दफन हो गए, क्या तुमको कुछ कहना है, वैसे भी ये तुम्हारे लास्ट वर्ड होने वाले हैं। दिखाते हैं तेंशा कहता है हाँ मैं एक बात कहना चाहता हूँ, जो तुम चिकन सूप बनाते हो ना वो बहुत ज़्यादा डिस्कस्टिंग है। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं बैंग करके गोली चलने की आवाज़ आती है। दिखाते हैं ये देख के जो शोफाई है वो खुश हो रहा होता है और जो हाउडिंग है वो थोड़ा परेशान हो जाता है और बोलता है ब्रदर तेंशिया। और फिर तभी यहाँ पर हमें दिखाया जाता है जो तेंशिया है ना उसके गाल पर हल्का सा कट लगता है और तेंशिया कहता है क्या तुम्हारा हो गया। और ऐसा कहने के बाद जो वांग तेंशा है वो उन लोगों के ऊपर अटैक करने के लिए आगे बढ़ जाता है। दिखाते हैं जो सोफाई है वो अपने बंदों से कह रहा होता है उसे मार डालो। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है वो सारे बंदे आगे बढ़ते हैं पर वांग वांग तेंशा के सामने टिक नहीं पाते, सबके सब पिट के दूर गिरते जाते हैं। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है वांग तेंशा एक के बाद एक सब लोगों को पीट रहा होता है, पीटता जाता है। और फिर दिखाया जाता है उसने सब लोगों को ढेर कर दिया होता है पीट पीट के। और फिर दिखाते हैं जो हाउडिंग है वो कह रहा होता है ब्रदर तेंशिया सेफाई और आउल चेंजों को अपने साथ ले गए हैं और यहाँ से भाग गए हैं। तेंशा कहता है मुझे पता है और मैंने उन लोगों को जानबूझकर जाने दिया है। दिखाते हैं हाउडिंग कह रहा होता है उन्हें जाने देने के पीछे क्या तुम्हारा कोई पर्पस है। दिखाते हैं तेंशिया कहता है मैं जानना चाहता हूँ कि कौन है जो उनकी मदद कर रहा है। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो वांग तेंशा है वो अपनी कार के अंदर रहता है और कह रहा होता है अंकल झाऊ आपको क्या लगता है कि शोफाई के पीछे की डोर कौन खींच रहा होगा। दिखाते हैं अंकल झाऊ कहते हैं यंग मास्टर मुझे तो लगता है कि पैट्रिक ऑर्क गैंग के मेंबर्स इसमें शामिल हो सकते हैं। दिखाते हैं तेंशा कहता है क्या पैट्रिज गैंग, इंटरेस्टिंग। अंकल शाह कहते हैं इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इस समय आपको सावधान रहने की ज़रूरत है, आपको सावधान रहना होगा। तेंशा कहता है समझ गया, और मैं अभी के लिए थोड़ा सो रहा हूँ, इसलिए प्लीज़ बाकी सब आप लोग हैंडल कर लेना, संभाल लेना अच्छे से, और आपके मौत का स्पर्श बहुत ज़्यादा चोट नहीं पहुँचाएगा, है ना। दिखाते हैं अंकल शाहू कहते हैं बस आगे बढ़ो और सो जाओ यंग मास्टर, हम लोग किसी भी समय आपकी मदद करने के लिए तैयार रहेंगे। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है सीन शिफ्ट होता है, हमें शेफाई की गाड़ी को दिखाया जाता है। दिखाते हैं आउल गाड़ी चला रहा होता है और शेफाई से कहता है शेफाई अब हम लोगों को क्या करना चाहिए। शेफाई कहता है, सोफाई कहता है अब सी सिटी में ऐसी कोई भी जगह नहीं है जहाँ पर हम जा सकते हैं, तो अब हमारे पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बचता है कि हमें सी सिटी को छोड़ना होगा, और अगर कोई भी मसला होता है तो हम अपने वो फर्स्ट वाले मीट पॉइंट पर मिलेंगे और आगे की आगे की एडजस्टमेंट को देखेंगे कि क्या करें हम। दिखाते हैं आउल कहता है और जो पीछे बच्चा पड़ा हुआ है उसके बारे में क्या।
आगे।
शेफाई कहता है अब वो बच्चा मेरे लिए बेकार है और हम कुछ समय बाद उससे छुटकारा पा लेंगे। और फिर तभी यहाँ पर हमें दिखाया जाता है चैन चुंग की नींद खुल जाती है, उसे होश आ जाता है और यहीं पर जो एपिसोड है वो एंड हो जाता है।